आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं chitrakadi vati के बारे में कि chitrakadi vati क्या है, इसके प्रमुख घटक द्रव्य की इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन सी समस्याओं में आपके डॉक्टर द्वारा ये आपको लिख के दिया जाता है, इसको किस प्रमाण में डॉक्टर आपको लेने को कहते हैं, कितने दिन तक आपको इसका सेवन करना चाहिए, इसको यूज़ करने के बाद आपको क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसका मूल्य कितना है, कहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं। पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel venkatesh h pujar और मैं हूं डॉक्टर venkatesh h pujar। आइए आज की चर्चा को शुरू करते हैं। तो देखिए, chitrakadi vati जो है यह एक क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है। क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन क्या होता है? जिन मेडिसिन्स के बारे में हमारे आयुर्वेदिक संहिताओं में, टेक्स्ट बुक्स में उल्लेख मिलता है कि इसको किस पेशेंट को देना चाहिए, किनको नहीं देना चाहिए, इसको किस तरीके से बनाया जाता है, ये पूरी जानकारी हमारे आचार्यों द्वारा लिखी गई होती है पहले से ही, इसलिए इसको क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन बोला जाता है। तो देखिए, chitrakadi vati जो है कहाँ यूज़ किया जाता है, इसको प्राइमरीली देखिए, यदि आपको किसी भी तरीके का इनडाइजेशन का प्रॉब्लम है उसको ठीक करने के लिए इसको दिया जाता है। यदि हम इसके रेफरेंस की बात करें तो देखिए, चरक संहिता के पंद्रहवें अध्याय में छियानवे से सतानवे जो श्लोक है उसमें इसका उल्लेख मिलता है। आइए अब हम जानते हैं इसके घटक द्रव्य की इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो देखिए, इसमें रहता है चित्रक, मरीचा, पिप्पली, पिपली मूला, चव्या, शुंठी, हींग, अजमोदा, यवक्षारा और इसमें पंच लवण रहता है, मतलब पांच तरह के, के इसमें लवण रहते हैं। कौन कौन से? सामुद्र लवण, सौवर्चल लवण, सैंधव लवण, विडा लवण, औद्भिद लवण, ये सब इसमें रहता है। और इसमें प्रोमोग्रेनेट जूस रहता है, मतलब अनार का जूस इसमें रहता है। तो ये थे इसके की इंग्रेडिएंट जिनको मिलाकर इसको बनाया जाता है। आइए अब हम चर्चा करते हैं इसके इंडिकेशन के बारे में कि कौन-कौन सी समस्याओं में आपके डॉक्टर द्वारा आपको ये लिख के दिया जाता है। तो देखिए, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, यदि आपको किसी भी तरीके के इनडाइजेशन की समस्या है तो वहाँ इसको लिख के दिया जाता है। यदि आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, मलबद्धता की समस्या है, मतलब आपका संडास क्लियर नहीं हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में इसको लिख के दिया जाता है। यदि आपको एनोरेक्सिया की समस्या है, मतलब भूख का ना लगना, बिल्कुल भूख नहीं लगती है, ऐसी कंडीशन में इसको लिख के दिया जाता है। यदि आपका एब्डोमेन डिस्टेंशन की समस्या है, मतलब आप जो भी खाते हैं आपका पेट फुला फुला लगता है, पेट के अंदर गैस बन जाती है, पेट एकदम बाहर निकल जाता है गैस के कारण, तो ऐसी कंडीशन में इसको लिख के दिया जाता है। अगला कंडीशन है स्टोमाटाइटिस। यदि आपके मुंह में छाले पड़ गए हैं तो वहाँ भी इसको लिख के दिया जाता है। यदि आपको किसी भी तरीके का पेट में दर्द उठ रहा है, और देखिए इसको वेट लॉस प्रोसीजर के लिए भी लिख के दिया जाता है।
और ये आपकी आईबीएस समस्या को क्लियर करता है, जो कि होता है इरिटेबल बोअल सिंड्रोम मतलब आपका पाचन तंत्र जो है अच्छे से काम नहीं कर रहा होता है, बहुत ज़्यादा आपको गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंस होती है, छाती पे एकदम जलन होती है, जो भी आप खाते हैं अच्छे से पचता नहीं है, खाते हैं एकदम से आपको संडास जाने का मन करता है, जो भी खाते हैं बिल्कुल रुकता नहीं है, ऐसी कंडीशंस को ठीक करने के लिए इसको लिख के दिया जाता है। आइए अब हम बात करते हैं इसके dosage के बारे में, किस प्रमाण में डॉक्टर इसको आपको यूज़ करने को बोलते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैं अडल्ट dosage के बारे में बात करने वाला हूँ। जिन लोगों की उम्र 18 से ज़्यादा है, चाहे वो पुरुष हो या महिलाएँ हो, तो देखिए, यदि chitrakadi vati जो है, एक गोली का जो dosage है वो अगर 500 सौ का है, तो ऐसी गोलियाँ एक से दो आप खा सकते हैं। दिन में दो बार आपको लेना चाहिए और इसको आप शहद के साथ मिलाकर खा सकते हैं या फिर आप इसको छाछ के साथ ले सकते हैं, मतलब गोली लेने के बाद छाछ पी सकते हैं, या फिर आप इसको गुनगुने पानी के साथ, ल्यूकवार्म वाटर के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं। देखिए, इस गोली को आप खाली पेट भी ले सकते हैं और इसको खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। देखिए, सामान्य तरीके से मैं अभी आपको समझाऊं तो दो गोली आपको सुबह लेनी है, दो गोली रात को लेनी है, खाली पेट या फिर खाना खाने के बाद, दोनों में किसी में भी चल सकता है। आप खाली पेट भी इसका सेवन कर सकते हैं, खाना खाने के बाद भी इसको ले सकते हैं, गुनगुने पानी के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं, या फिर आपके डॉक्टर आपको जिस किस तरीके से इसको यूज़ करने को बोल रहे हैं उस तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो आइए अब हम चर्चा करते हैं कितने दिन तक इसका सेवन करना चाहिए। तो देखिए, जब आपके ट्रीटिंग डॉक्टर आपको क्लिनिकली एग्जामिन कर लेते हैं और कौन सी समस्या के लिए वो आपको ये गोली लिख के दे रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। तो इसलिए जब जितने दिनों के लिए आपके ट्रीटिंग डॉक्टर इसका सेवन करने को आपको बोल रहे हैं उतने दिन तक आप इसका सेवन कर सकते हैं। आइए अब हम बात करते हैं इससे होने वाले side-effects के बारे में। तो देखिए, यदि आपने इस गोली को ज़्यादा प्रमाण में ले लिया है, एक्सेसिव अमाउंट में ले लिया है, तो आपके पेट में जलन पैदा कर सकता है, छाती में जलन पैदा कर सकता है। आइए अब हम बात करते हैं इसके contraindication के बारे में कि किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो देखिए, गर्भवती महिलाएं, प्रेग्नेंट लेडीज़ को इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। दूसरा है लैक्टेटिंग मदर्स, जो माताएं अपने बच्चों को स्तनपान कराती हैं उनको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि डॉक्टर ने आपको यूज़ करने को बोला है प्रेग्नेंट लेडी और लैक्टेटिंग मदर को, तो डॉक्टर के गाइडेंस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं इसके मूल्य के बारे में। तो ये देखिए, आपको साठ रुपये में, सिक्सटी रुपीज़ में सिक्सटी टैबलेट्स मिल जाती हैं, साठ रुपये में साठ गोलियां मिल जाती हैं और वो पतंजलि chitrakadi vati टैबलेट्स आपको मिल जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया है, यह एक क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है, तो बहुत सारी फार्मास्यूटिकल कंपनियां इसको बनाती हैं। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, सब में इंग्रेडिएंट सेम होते हैं, एक्शन सेम होते हैं, लेकिन कंपनी टू कंपनी जब ये चेंज होता है तो इसका रेट ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है।
आइए अब हम बात करते हैं इसके availablity के बारे में कि कहाँ से आप इसको ले सकते हैं। तो देखिए, यदि आपके पास आपके डॉक्टर द्वारा लिखा गया प्रिस्क्रिप्शन है, आप इसको आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर, आयुर्वेदिक फार्मेसी में बहुत आसानी से पा सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। यदि आप आगे भी इसी तरह के मेडिकल वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वो जो आपको लाल बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए, उससे हमारे आगे आने वाली सारी वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएंगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है, लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें या फिर जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है आप उसके साथ इसको शेयर कर सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई भी डाउट है, हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। जैसा कि मैं हर वीडियो में बोलता हूं, कोई भी मेडिकेशन डॉक्टर के कंसल्टेशन के बगैर नहीं लेनी है। मेडिसिन हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई गई है। मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।